वलकम टो टोप गाडवनिंग आज हम आपको बताएंगे कि नैचरली अप फल्टियाजर कैसे बना सकते हैं नीम के पत्ते नीम के पत्ता हम सभी को पता है कि बहुत जादा लाव दाएक होता पहोती दी जाद steps होता है तो हम अगर गार्णिंग करने तो हमारे पास बहुत सारे ऐसे होता है जिसमें कीड़े लग जाते हैं जैसे की कड़ी पत्ता हो गया या फिर किसी भी फल फ्रूट का जो है वहता होता है उसमें कीड़े लगने के चांसे बहुत हाई होता है और हम कैमिकल वाले फर्टि लिजे आपको करना कुछ नहीं है आपको एक जो ताजे पत्ते होंगे नीम के वो लेना है आप उन पत्तों को तोड़ कर इस तरीके से आप देख सकते हैं आप ये देख सकते हैं एक बारी आपको क्या करना है इस तरीके से जो पत्ते हैं वो तोड़ कर इस टप में डाल देना है तो मैं इस तरीके से देख सकते हैं आप इस तरीके से आप जो पत्ते हैं वो अलग कर देना है ध्यान रखें जो यह जो पत्लियाली जो ग्रीन यह वाली इसको अबॉइड करें इसको ना रखें तब में आप इस तरीके से करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है आपको थोड़ा से पानी एड़ान करना है आप पानी आड़ कर लेंगे तो पानी आड़कर ने के बाद इस इन पत्तों तो आपको ऐसी ही छोड़ देना है मिक्स करने के बाद जब मिक्स कर दें अच्छी तरिके से हैं फिर किसी लट्कती से मिक्स कर सकते हैं मिक्स करने के बाड आप को इसको ऐसे ही छोड़ देना है इस तफ को दो दिन के लिए दो दिन के बाद आप इससे अपने पोधों के econom सरफ लिए fertilizer है मिक्स करना हो हो जाएगा यह और आप महीने के अंदर एक महीने में दो बार अराम से इसको यूज़ कर सकते हैं आपके पोदर को कोई भी उक्सान नहीं होगा बहुत धादा फायदे बंद रहेगा और आप अपने नेचरली फर्टिलाइजर आपका तयार हो जाएगा इस तरीके से आप इस इस वीडियो को आप लाइक करिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में अपने थौट्स भी शेयर दे सकते हैं थैंकि सो मच पॉच्छ करने ही जाएगा